बॉलिवुद स्टार्स का डबल स्टैंडर्ड एक्सपोज विराट कोहली विराट कोहली का ये रियाक्शन आया जब जूम ने उनसे पूछा अनश्का और उनके ब्रेक अप के बारे में हमारे स्वाल पर विराट ने साफ साफ कह दिया कि अगर उनसे परसनल सवाल पूछे जाएंगे तो वो नहीं देंगे जवाब विराद इसे के साथ विराद का डबल स्टैंडर्ड आ गया सामने अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें डबल स्टैंडर्ड क्यूं है तो जनाब चिंता मत कीजिए जूम आपको बताएगा कि यह जवाब कैसे शो करता है विराद का डबल स्टैंडर्ड तो हमें ये समझ में नहीं आया कि आकर इस सवाल पर विराद को ऐसे तेवर दिखाने की क्या जरूरत थी कल तक तो खुद ही अनुश्का के दीवाने हुए घूमते फिरते थे विराद ब्रेक अप से पहले विराद ने शायद ही ऐसा कोई मौका छोड़ा हो जब वो अनुश्का के साथ ना दिखे हो या उनका जिक्र ना किया हो अनुश्का से अपने प्यार का इजहार भी उन्होंने सब के सामने किया इसके बाद कई बार ये छुटिया मनाने साथ गए यही नहीं अनुश्का और विराट में से जब भी कोई फ्री होता तो पहुँच जाता दूसरे के पास ताकि कर सके टाइम स्पेंड और इस बात की गवाह हैं अनुश्का की विराट के साथ ये न्यूजिलन्ड और उस्ट्रेलिया की तस्वीरें सिर्फ विदेश में ही नहीं बलकि इंडिया में भी जिस सिटी में विराट कोली मैच खेल रहे होते अनुश्का पहुँच जाती विराट का मैच देखने इन फाक्ट इंडियन प्रेमियर लीग के लास सीजन में तो विराट ने अनुश्का के लिए रूल्स भी तोड़ दिये और मैच के दौरान पहुँच गए अनुश्का के पास यही नहीं, जब विराट उस्ट्रेलिया में थे और अनुश्का की फर्स्ट होम प्रोडक्शन फिल्म एनुश्का के लिए दिखा दिया अपना प्यार यह तो हुई प्यार महबत दिखाने की बाते पर जब ब्रेक अप के खबरें आईं तो उन्हें भी हवा कहीं न कहीं विराट नहीं दी विराट ने अपने इंस्टेग्राम अकाउंट पर कर दिया अनुश्का को अनफालो और यहीं से ऐसा लगने लगा कि विराट और अनुश्का के बीच हो गया है ब्रेक अप और इसी पर ख्लारिफिकेशन के लिए हमने विराट से बात करनी चाही तो उन्होंने दे दिया ये रियक्शन विराट अब इसे आपका डबल स्टैंडर्ड ना कहें तो फिर क्या कहें ब्यूरो रेपोर्ट जूम मंबाई